है दोस्तों, स्वागत है आप सभी को SDMS help YouTube channel में। दोस्तों आज की वीडियो में जानेंगे मैकेनिक का सर्विस रिक्वेस्ट कैसे जो है आप क्रिएट कर सकते हैं कंज्यूमर के रिलेशनशिप के अंदर। तो इसी के बारे में आज की वीडियो है, तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों मैकेनिकल सर्विस रिक्वेस्ट क्रिएट करने के लिए आपको जो है रिलेशनशिप टैब पर आ जाना है और उस कंज्यूमर को सर्च कर लें जिसका लीकेज कंप्लेन हुआ है कि दोस्तों C A V S A V करने के लिए यानी स्टॉक एडजस्टमेंट वाउचर क्रिएट करने के लिए मैकेनिक का सर्विस रिक्वेस्ट ज़रूरी है, जो बॉडी लीक के लिए, लिए नया रूल्स आया है इसलिए। तो दोस्तों यहाँ पर मैकेनिक सर्विस रिक्वेस्ट देख सकते हैं, मैकेनिक सर्विस, उसके बाद यहाँ पर लीकेज। ओके दोस्तों, मैं सब टाइप में लीकेज ये कंप्लेंट आया है तो इसको आपको सर एस आर नंबर पर क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे ही करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आपको आपको जो है उसका डिस्क्रिप्शन सर्विस रिक्वेस्ट का जो डिस्क्रिप्शन है यानी जो क्या प्रॉब्लम है वो उस वो उसका आपका यहाँ पर सिंपली टाइप कर देना है। टाइप करके आपको जो है सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है और सबमिट ये हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं इन प्रोसेस हो गए। उसके बाद मैकेनिक को आपको उस सिलेंडर को देखने के लिए देखना है और मैकेनिक आके जो रिपोर्ट देगा वो आपको मशीन में सबमिट करना है। ठीक है ना दोस्तों। तो दोस्तों मैं उसके बाद का प्रोसेस ये दिखाता हूँ आपको कि उसी कंज्यूमर को आप आ जाना है सर्विस रिक्वेस्ट के अंदर। तो दोस्तों मैंने सर्विस रिक्वेस्ट के अंदर आ गया हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं वही एस आर अभी इन प्रोसेस है, उसका नेक्स्ट स्टेप में करके आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। दोस्तों आप ऐसे अगर क्लोज़ करने की कोशिश करेंगे तो क्लोज़ नहीं आएगा, ठीक है ना, नहीं होगा क्योंकि ये एरर दिखाएगा, क्योंकि एक क्लोज्ड अभी डायरेक्ट नहीं होगा क्योंकि मैकेनिक ने उनका जो डिटेल्स है क्या क्या वहाँ पर चेंजेस हुआ है वो नहीं बताया। सबमिट बाय मैकेनिक करेंगे फिर भी नहीं होगा। दोस्तों इसका प्रोसेस क्या है, आपको नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या क्या चेंजेस हुआ है। मैकेनिक जब गए थे कंज्यूमर के घर विजिट करने के लिए तो यहाँ पर क्या क्या चेंजेस किए गए हैं, तो येस नो येस नो करके सारे डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल कर देना है। देख सकते हैं पीआर चेंज हुआ है नो, और उसके साथ साथ सिलेंडर, सिलेंडर चेंज हुआ है तो सिलेंडर में मैंने येस लिखा, कंज्यूमर का सिलेंडर चेंज करना पड़ा, बॉडी लीक था इसलिए। और उसके साथ साथ जो है होस पाइप चेंज हुआ है, ओरिंग चेंज हुआ है, क्या चेंज हुआ है इसका सारे details yes no yes no करके आपको वैल्यू में यहाँ पर फिल्ड कर देना है। तो दोस्तों मैं सारी चीज़ जो है यहाँ पर आपको फिल करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप इसी तरीके से इसको येस नो येस नो करके फिल्ड कर सकते हैं। बहुत ही आसान है करना, तो उसे सारे डिटेल्स जो है आप येस नो येस नो करके फिल्ड कर दीजिए। आपका जो कोई भी चेंज हुआ है तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा ये चेंज हुआ है, वो रिंग भी चेंज नहीं हुआ था तो मैं यहाँ पर नो कर दूंगा। नो जैसे ही कर दिया, उसके बाद ऊपर की अब तरफ आपको आ जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर सारे डिटेल्स को एक बार आपको सही तरीके से देख लेना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको ऑप्शन दिखाई देगा सबमिट बाय मैकेनिक। आप क्लोज करेंगे, क्लोज्ड कभी नहीं होगा। फिर से मैं दिखाता हूँ, ये डिटेल्स भरने के बाद क्लोज्ड नहीं होगा। आ, दोस्तों फिर फिर से आपको जो है सबमिट बाय मैकेनिक मैंने क्लिक कर दिया और वो मैकेनिक हो गए हैं, ठीक है ना दोस्तों। ये सबमिट हो गई है। इसके बाद आपको सी ए एस ए भी करना है, यानी स्टॉक एडजस्टमेंट वाउचर, और बिल आता तो यहाँ पर दिखाई देता कि कितना चार्ज करना है कंज्यूमर को। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के।